नवधा भक्ति को बारे मां चर्चा गर्ने क्रम्मा एस अगी हामिले यही बुज्यों कि भक्ति अनेक प्रकार ले गर्न सकिन्छा संत हरूले नहीं बिविन्न प्रकार का भक्ति हरू बताउन बायको छा समय को विचार गरे रह देश काल परिस्थिती बन्चवने तेस अनुसार बिविन्न प्रकार का भक्ति अरू बताउन बायको ताकि कुनेने कुने उपाय द्वारा सबयले भगवान को भक्ति करन सको हमरु लागी कुन भक्ति कल्यान कारी होता प्रलाजी महराज ले नौ प्रकार का भक्ति बताउन बायको श्रवणम् किर्तनम् विश्णोष्मायरणम् पादसेवनम् अर्चनम् बंदनम् दाश्यम् सक्ष्यम् आत्मनि वेदनम् भागवत्य साथ पाच्टेश इनौ प्रकार का भक्ति द्वारा जीव को कल्यान उन सक्षवनेर बताउन बायको नौ मज्य पनी तीन प्रमुखुन तीन ओटा भक्ति केके उन अभियार लित सुनी सतनु यादपनी छा बारंबार सुने को उनाले कंठस्त पनी वैशके होला श्रोत अभ्या कीर्थित अभ्यस्च इस्मर्त अभ्यस्च चतावयम भागवत्यू एक पाच्च श्रवन भक्ति पहिलो भक्ति दोसरो कीर्थन भक्ति अनि तेशरो इस्मरन भक्ति भागवान को ध्यान पर ये तीनोटा मद्देपनी भगवान को ध्यान इस्मरण भक्तियो प्रमुखो तस्मात के ना प्युपाए ना मन्ह कृष्णे निवेशायत साथ एक 31 भागवत तिसेले बेद ब्याशेले बताऊनुबर जसरी भयता पनी अरु जे गरेता पनी मन भगवान मा लगाऊनुँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ किने की श्रवन भक्ति द्वाराने आमिलाई भक्तिको महात्मेको ज्ञान उन्छा श्रवन भक्ति द्वाराने श्रिक्रिष्ण को उन्ण उन्छा कसरी वहां मिलन उन्छा र किना श्रिक्रिष्ण को भक्ति गर्न परियो कि एकालागी भक्ति गरने श्री कृष्ण को, इस सबय कुरा को ज्ञान सुने रने उन्छा, यो सुननु एस्तो चीजो, कि सही कसेले सुन्यों बने, भगवान को भक्ति पनी गर्छा, तो यदी कसेले खराब कुरा सुन्यों बने, फेरी यहुटा साधक नास्तिक पनी बन्छ तेसेले अत्यंत सजगरान उपर्ष, पचाडी आमी कुसंग को बारेमा चर्चा गरने छो, श्रवण भक्ति अंतर्गत दुई प्रकार का भक्ति पर्दशन, यवटा तत्तो ग्यान और यवटा भगवान का लिला कथा अरुको श्रवण तत्तो ग्यान वन्नाले सिध्धान्त को बारेमा म के चाहांचु आनन्द, कस्तो आनन्द चाहांचु आनन्त मात्रा को प्रतिक्षन बर्दे जाने सदै रही रहने, के एस्तो आनन्द मिल्यो अहले सम्म मिलेन, सिमित सुख्ख मिल्यो घर्दे जाने सुख्ख मिल्यो समाप् पहले प्राप्त होनुँँछ, केवल जाने पूँख覺। कसरी जानने तव्घवान लाई भगवान को क्रिपा द्वारां जानना सकिन्च। कसरी भागवान ले कृपा गर्णों छा भागवान को शरण मा जानू परे उत इसको निम्ति कसरी जाने भागवान को शरण मा भक्ति द्वारा जान सकें छा यो ज्यान लाई बनें छा सिध्धानत को ज्यान ठीक ठीक इसको ज्यान उनुपर अन्य था अन्य था तर तो फेरी आमी घराे की घरी राणि जाओं घरागवान को पनि था चाएं लाख केई भाय ता वंदा त्यों पनि था चाए्न परमावश्य को सिध्धान्त को ज्ञान अत्यंत आवश्य को तेसले चाहितनय माहप्रaurus ले बता उन्हों भाएको सिध्धान्त बलिया चित्त ना कर आलष अलचिना अगर सिध्धान्त सुनना बारं भार सुनन यह नठाना में यह सुनी सके कुछ केचार सिढ्धान्त दुई चोटी तिन चोटी तल प्रेमर सिढ्धान्त नुपढ़ी सके श्री गुरुदेप को ठीक राम्रो दुई पटक तिन पटक पढ़नु असाध्ये राम्रो वाको प्रवचन सुनी सकेको भई जन राम्रो तो निरंतर सुन्देयर जानू, शुनी रहनू, हरे एक दिन श्रावन गरणू, श्री गुरुदेप को प्रवचन अत्यंत जारूरी छा। आम्रुब मन ने यस्तो छा, आम्रुब मन ले घरी तर्क गर चा, घरी बितर्क गर चा, घरी संका गर चा, ती सवय को समाधान यदी श्री गुरुदेप को प्रवचन सुनी रहे हो बने उदय उदय जान्चन, तैसले अत्यन्त जरूरियो, भागवान का लिला कथा अरूता, एदी कसले भागवान का लिला कथा सुन्द ये बने तुलसिधा वसeping चा, जिनहारी कथा शुनही नई काना, चवररंद्र अही भवन, समाना...... जसले भागवान को लिला कथा अरु सुन देना तेसको कांत सर्पको प्वाल घस्ते हो तेसको कुने मात्पो नहीं चाहिए किने कि यो कांने भागवान ले तेसे को लागी दिनु बाओ भागवान को लिला कथा सुनन को लागी तेसले भागवान का लिला कथा अरुपनी सुनन जरूरी छा किनकी भागवान का लिला कथा सुन्यों बने जब हमी भागवान को ध्यान गरना खोच्चे हो ध्यान गरना को लागी बिशय मिल छा पहिलो कुरा भागवान को लिला कथा द्वारा ने भागवान का गुण अरुको बारे मा भागवान को महात्मे को बारे मा आमी जानना सक्षों तेसले त्योपनी जरूरी छा अस्तो सिद्धान्त एवं लिला कथा अरु सुन्नू योहो श्रावन भक्ती तेस पचि केबल सुनेरत काम लाग देने कसरी खीर बनावनी कसरी ढकनी बनावनी यह तेल खुब प्रवचन दिये चा तेस बाट के हुन चा पेट भरीं चा भरीं देना स्वाथ था उन चा उन देना तेसको लागी तेसले प्रैक्टिकल गरनू पर जे जसरी बताएगो चा त क्यृतन पर जे पचि अवर किर्तन बनाले भगवान का नाम रूप लिला गून धा म इत्यादि को गायन गरनू पर यो यो ऐती श्रेष्ट साधना के यो बंदा श्रेष्ट साधना ना कलियुग मा और को क्यों उने शगदेनले बास्तब मां आरुत कोने संभव नहीँ था नाम संकीर्तन कौ युग बने रचिनी जाए जती-जती कल युग अजय छिपिदें जान चवाई तेती अन्य साधनारु झंझं लुपते होँ दài जान चवाई प्रवंतीम संव्भ बचने एक मात्र साधन बने को नाम संकिर्टन मात्रेयों। तेसेले नाम संकिर्टन गर्णुछा। संग संगय भगवान को ध्यान गर्णुछा। किनकि आध्यात्मिक जगतमा मन नहीं प्रतेक कर्म को करता हो। यु द्रेव क्यात्मिक गर्णुछा। मन कास्क को कहा चा मन को विचार कस तो छ की सूची रहे को चा मनले। यो सवेवंदा प्रमुखो, अब यहीं सवेवंदा कठिनाई उन्छा, किनकी हातलाई भायको भाय नियंत्रण गर्न उन्थु केही गरी, तरह मन माथी नियंत्रण गर्न तो धेरे कठिन छा, चंचलम ही मना क्रिष्ण प्रमाथी बलबद्द्ध दम् छाच्वातीस गिता भागवान ला अर्जुन ले बने कि यह प्रभु यु मन अत्यनत्रण चंचल छा, रहा हमलाई अनुभवम्मापनी छा, यो कुरा, चाहिने रहा, साधना गर्न थाल्यो आखा बंदा गर्यों भा साधना गर्न पश्यों मन गाउंडूल न जान चा बंद्धिन, आउदे नायका भिचारपनी ठक ही साधना गर्नी बेलामा आऊँचा, येस्तो मन लाई, निरंतर भगवान को इश्माण भाईराउस यो इस्थितिमा कसरी पुर्याउनेता, त्यही उपायको नाम नही हो अर्जुन अभ्यास द्वारा साधना द्वारा संभव छा त्यही साधना को बारेमा आमी चर्चा गर्ने छों आज़ा अस्तो तेस वंदा पहिले यो भगवान को ध्यान जुन रूप ध्यान बंचों आमी या भगवान मा मन लगाउनू चिंतन इश्मरन यही प्रमुखो प मिले बुजेओं कि तीनोटा लक्षण अरूचन उत्तम भक्तिका जसलाई श्री गुरुदेवले आत्यांत सुन्दर यहवडा दुहामा उतारी दिनू भायको छा हरी गुरु भजु नित पहिलो गोविंदर आधे भावनिश काम दोसरो अनन्य बना दे तेश्रो अर्थात पहिलो क्यो हो हरी गुरु भजु नित निरंतर मनोगतिर अविचिन्ना भागवान कपिल जी ले बताऊनु भायको थियो अविचिन्न उन्न परच भक्ति अविचिन्न वन्ना ले निरंतर जगत गुरु श्री कृपालु जी महराज ले पनी तही बताऊनु भाय निरंतर पर दोस्रों अहे तुक्य बेवहिता ये दूठा बताऊनु भाय नि भागवान कपिल जी ले निसकाम होस र अनन्य होस पर एसको बारे में हिजो आमिले चर्चा गरियों समझिप तमा भाक्ति निसकाम उनु पर चा बन्नु को मतलग संसारी कामना उनु उदैना पहिलो कुरा। रही जो इसको बारे मां मनन पनी गरियों तरक द्वारा पनी बुजयों कि संसारी कामना लिये र गरिने भक्ती तह भक्ती ने वही न। प्रत तरक कामना ना को भक्ती हैं। रहा संसारी कामना बंधनकारी उनु शन न। कामना गरना साथ जीव बंधन न। तेसले सास्त्रमा कामन आलाई त्याग गरने बने रहा बताई एको छा तरह आमीता आनंद चाहन छो यो हमरो सुभाव हो तेसला आमी त्याग गरने सकते नू फेरी समाधान के होता जगतगुरु श्री कृपालु जी महाराज ले बताई दिनू भायो कामन आलाई भागवान भागवान तिर मोडि दिनू मिठो खाने मन छा एसलाई पनी के गरनू परियो भागवान तिर मोडि दिनू परियो अ भागवान लाई अत्यंत स्वाधिस्ट परिकार अरु अर्पण गरेर वहाको प्रसाद म ग्रहन गर चु अवत त्यही के वायो भाक्ति वायो अगी सम्म के थियो कामना थियो तिसले स्री कृष्ण तीर मोडी दिनू परियो सवय कामना आरूलाइ संसारी कामना बंधनकार्य हुन त्याज्य हुन र कसले संसारी उद्धेश्य लिये र धन पद प्रतिष्टा परिवार इत्याधिको लाब को निम्ति भगवान को भक्ति गर दैच संसार्त मिलनू पर नी कम से कम भगवान को भक्ति करें पाषी मिल दैच संसार्त हमरो कर्मा अनुषारं पुरवजन्म को कर्म प्रतमान जर्म को कर्मानुषार ज्य जतियो Ketimattra मिलेोसार एसमा भगवान दहानी दोटर्धेश्च अगरिब दनी और दनी ऑ को गरिप वन्ह कर्मा कर्म शक्ति दे गारने這種 ко會 भक्तीThese ने वहता है सम्पंदी कामन मोक्ष च φường भगवान को दरशन परेम को यह सकाम भक्तीbows और रसीक संत तर्वले मोक्ष को कामना लाय तिरिष्कार गरन बय को मोक्ष्य यद्यपी ज्यानी अरुले खुब तारीफ गर्षन कईवल्यको मोक्ष्यको एकत्वको तर रसिक संत अरुले मोक्ष्य लाए काईतव प्रधान थगीनी अरुमध्यपनी सवेवंदा थगने वाला बनेर बतावनों भायकोच किने की एक पटक मोक्ष्य कसाईलाय मिल्यों बने तेसले कहिले पनी वविश्यमा श्रीक्रिष्नको प्रेम प्राप्तागर्न सक्देने तर बरतमान समयमा कोई नरकमाई चा कोने जीब बने तेसले कुणे भेला मानद्द्यह प्राप्तगर्न शक्छा ती भेला कुणे रसिक सं्त गुरु को रूपमा मिल्न सकनून छा फ्रवोहां ले बताए अनुसार साधना गर्य श्रीकृष्णको प्रेम प्राप्तगर्न सक्छा आज नरकमा वयको जीवले समित तरह कसे ले मोक्ष प्राप्त गरेको छा बने अब उसले कही ले पनी श्रीकृष्ण को प्रेम प्राप्त गर नसकदे ना तेसेले मोक्ष लाए तार मद्दे मोक्ष बांग चा कैतब प्रदान सवेवंदा ठुलो ठागिनी बने रसिक संतारू ले अस्तु मोक्षे को कामना तो सब्यवन्दा खतर्नाक। रजोन श्री कृष्ण को प्रेम को कामना हो हे प्रभु अजुर को दर्शन करे ले पाउशो इत्यादी। एध्यपी सिद्ध अवस्थामा त्यो बंधनियो तरह जो निस्काम प्रेमी संतारु उनुँँचा उहारको द्रिष्टिकोण मा त्यो परम बंधनियो उनुँचा। किने कि त्यसमा आफनो सुखको वासना होंचा। प्रभक्ति कस्तो उनुपर छा। स्वा सुख वासना गंदलेश शुन्य। श्री कृष्ण सुखई का तात्पर्यमाई यो उनुपर छा भक्ति। अर्थात आफनो सुखको कामनान न रहोस। मश्री कृष्ण को दर्षन चांचुकी न वहालाई सुख दिनको निम्ती। जब वहां खुशी उनुँचा मेरो सेवाद्वारा वहालाई प्रसन्न चित्त भयको देखे रहा। खुशी भयको देखे रहा। अब मपनी रमाऊचु, मपनी खुशी उन्चु यो उन्चा निस्काम प्रेमियर को भाव। रहमिले पनी यही भाव अपनाउनुपर्ष निस्काम भाव। केसेले कामना उनुबायन भक्ति करदा। भुक्ति मुक्ति स्प्रिया यावद पिसाची हिर्दिबर्तते तावद भक्ति सुखस्यात्र कतम अभ्यूदयो भावेद। रूप गुष्वामी जी महाराज वन्नुँँँचा जवसम्मा हम्रो अन्ताकरण मा भुक्ति र मुक्ति को कामना उनुँचा तवसम्मा भक्ति रे रूपी महादेवी को प्राकट्टे हो दैन। भक्ति रूपी महादेवित तब आउनु उन्छा हिर्दयमा जब आमरो हिर्दय खाली हुन्छा। कशले आउनुस आउनुस वनेर बशनुस वनेर बशालल खोजयों योटाकुने आसनमा त्या और के भेक्ति पहिलाई चावने विचाला बशोस कशरी। भक्ति लाई पनी हिर्दयमा बासगरावन को निम्ती हिर्दयमा जुन्आमरो कामना चा भुक्ति रा मुक्ति रूपी त्यों कामना ला हटावनु परे पहिले। तेसले बारंबार संतरले जोड़ दिनुबैको चा अन्या विलासिता सुन्यम ज्यान कर्माध्यना व्रितम आनुकुलेन कृष्णानु शीलनम भक्ति रूत्तमा उत्तम भक्ति को निम्ती सवेवन्दा पहिनो शार्त हो अन्या विलासिता सुन्यम। कुने पनी अविलासा कुने पनी कामना न रहून। इसको बारे मात भूजवामिले। अब यो दोस्रों को बारे मात फोरे चर्चा गरूं। ज्यान कर्मा द्यना व्रितम। भक्ति मार्गमा ज्यान को र्व कर्म को आधिपत्य न होस। ध्यान दिनुवला भक्ति मार्ग परम सोतंत्र मार्ग हो भक्ति मार्ग लाए अरो कसे को पनी सहायता चाहिए देना कर्म लाई भक्तिको सहायता चाहिंच, ज्यान लाई भक्तिको सहायता चाहिंच, तेसले कर्मकांड गर्दा हरी प्रारंब मा पनी भक्ति करिंच, अपभित्र, पभित्रोबा, सर्वा, वस्तांग, तोपिवा, इत्यादी, रांतिम मा पनी भक्ति करिंच, मंत्र, हिनम, क्रिया हिनम इत्यादीटे जान साधनामा पनी ज्यान साधना गर्दा-गर्दा जब ज्यानि ठाच तव ज्यान वानमाम प्रपध्यते भगवान ले घीता अमे बताऊने वाईको छा तो ज्यानि ले भक्ति गर्णु परचे तरह भक्ति सा मुख्य तरा पेक्षी तत्वात सांडिल्य जिले बताऊन वयो सांडिल्य भक्ति दर्शन को दसों शुत्रमा कि भक्ति मुख्य हो अरु सबै भक्ति को मुख ताकेर बस्चन तरा भक्ति परमस्वतंत्र हो भक्तिना आरो कुन ही मार्ग आ अपेक्षिया रहन है तेसले भक्ति सादना करण संगे ज्ञान सादना है और पनी गरने के लुए नकीर्म गरल नंविए अगरने को पूतर सव कक अफ्गी करहत है यहीं दमक माने जसको घर्मा बशेगो थे मरी मराव परे वहां को आफंत को अब हम्रों किर्थन चली रहनते हो साज साज विचारा हुआ आला है सब ले गेरे चन ए घर्मा मरी मराव चा बाजा बजाओनी अल्ला खल्ला गरनी यहीं पजी गरूर पुराण पल्टायरे देखाएं एदी कसे को मरी मराव चा बने भागवान को किर्थन नहीं गर्णु पर चा यह लेखिये कहीं जा सास्त्रमा जब एतिकाई मात समाज मां हंगा मां उन्छा बने स्राध्य कर्म गर्णी छोड़े और भने भरबाद हो ले ना व्योर्स यदी िस्तिति आउने संभा बना अच्छा भणे अवस्षय गरूरूस ज़्युर्की आउब मनको श्थिति आउने शबयतक सीरा कि उल्ले के बने ओ तिले के बने ओ फ़ाने खे बने ओ इस अब persistence ऑप पुगा करे ककले इम जुन्दिने त्यो इस्थितिमा पुख्षों साजना गर्दा गर्दा त्यो इस्थितिमा पुखी सके पजी फेरी कही पनी गर्णू पर देने भाक्ति मार गलाई छोड़ी दिनों सेधी कोई सन्यासी राय चबने त्यों सन्यासी ले पनी कुणे कर्मा गर्णू पर देने कुने कर्मकान्द वास्तमा गार्न जरूरी नहीं छाई ना रेदी पित्री को निम्ती फेरी उन्येले दुखपावुलान बन्नी कसेलाई लाक्षा बने स्वयम बेद व्यास्तिली नहीं भागवत्मा उल्ले करी दिनुबैको छाई देवता मुनया सिद्धा पीतरू मनबो निर्पा यच्छंति कामान ग्रिणत शिन्वातो यश्यकिर्तनात भागवान को संकीर्तन गर्नाले पित्री अरुपने त्रिप्त हुन्चन उनियर का सबै कामना अरुप्रोण हुन्चन पित्री लोकमा तर कर्मद्वारा कली युगमा कर्मद्वारा पित्री को कल्यान हुन सक्देन किने के विचार आज असले कर्मकांड गराऊन हुन चा वाला योपन ही था चाहिने कि पित्री को कुन इस्तिती चाहिने कि छावटा विधी युक्त कर्म गराऊन सकने तेसले कर्मद्वारा पित्री को लागी चे मिल लएना तर समाज मा देखावटी गर न को लागी संस्कृत दानना को लागी ने अईले भे राय को चा जे जे भे राय को चा रह आवस्यक त्ता परेको खंडमां ती सबैं गर्दा हून चा तर भीत्र कुन भाव ले कर लो परे ये प्रवु येसमा मेरो कुने आसकती छाई ना, मैं ले यो पित्री को लागी जे गरी रहे को छो, यो बाद्ध्यता भाईर लोकाचार को निमती, लोकसंग्रा को निमती गरी रहे को छो, मेरो मन निरंतर अजुर्माने छा, मैं येसको फल पनी अजुलाईने अरपन गरना अचान छु यो भाब ले फेरी गर दाऊंच, तर यदी साधना यहोटा निश्चित कक्ष्यामा पुगी सक्किको छा, बने फेरी गुरु ले बताई दिने सकनूंच, कि अब तहले कर्म धर्म गरनू पर देने, अब केवल भक्ति गरनू रादी रादे गरनू, अस्तु, अ अब कर्म को आधिपत्य नहो स्वक्ति माथे और आर को अनकूल भावले, आनकुलेन कृष्णा अनुसीलनम, अनकूल भावले श्री कृष्णा को अनुसीलन गरनू, इसको मतलब क्यों, चार प्रकार का भाव होंचन, दाश्य भाव, सख्य भाव, बात्सल्य भावर, जब भागवान को ध्यान गरनूंचा, ध्यान गरनूंचा, ध्यान गरनूंचा, कुने भाव द्वारा नहीं ते सेवा होना सक्षा, वालाई स्वामी माने र, आपुलाई वहां को दास माने र, जब आमी सेवा गर्चा हों, तेसला के बनींचा, दाश्य भाव, अर्था ते और दासको अईसियत अलकिति कमने अधिकार होंचा दासको अई नरो थाजको बन्दा बड़ी अधिकार कसको होंचा साथी को होंचा दास्त डोकामा उभियर कुरेर बस्त एदी मालिक ले कही काम अरायो बने फेरी तो काम गर चा तरह साथी ता सराशर कोठा बित्र चीर चा तो जुन्द आगी मालिक दास्त को उसे को छेवमे बस्त निए उसे को सोफामा आसनमा आईने रहा क्लोज सक्ख्य बाब अब एनु सक्ख्य बाब उना साथ कती देरे अधिकार मिलियो भागवान से क्रिष्ण सक्खा अरुसंग खेल खेलनूं थियो जानी जानी आरुन थियो अनि हारे रहा गोडा बननूं थियो सर्त अनुशार गोडा बने रहा सक्खा अरुसंग आफु माती सवार गराऊनूं थियो एति देरे अधिकार सक्खा अरुको मूखको जूठो भोजन खोसी खोसी खानूं थियो यो द्रिश्य देखे रहा ब्रह्मा जिलाई पने आश्चार चकेत उनुबवां मैं लेत सुने को थियें पूर्णतम पुरुसोत्तम ब्रह्म को अवतार भाय को छा रहा यही ठाने को थियें कि श्रक्रिश्ण ने उन बने रहा यस्तापनी ब्रह्मा हुंचान रहा कि ती ग्वाला अरुको जुठो भोजन गरने ब्रह्मा जिले सबय ग्वाल बाल गाई बाच्छा सब लाई लियर जानुब चोरे रा भागवान श्रक्रिश्ण लेशो एरनुबा को कोई पेनी छाए ने विचार गारनुबा आयो ब्रह्मा जी को काम रहा जा वाले ती सबय ग्वाला अरुको रूप धारन गरनुबायो बाच्छा बाच्ची अरुको गाई बचडा अरुको रूप धारन गरनुबायो श्वयम बन्नुबायो एक बर्स सम्मा यो लिलात चली रहा एक बर्स पची ब्रह्मा जलेशो विचार गरनुबा सब्धाइ जस्ता गोतस्तेशा वहां ले बल्ले रिलाइज गरनुबायो कि वहां परमेश्वर उनूंचा परब्रह्मा उनूंचा शरणमा जानुबर अस्तो एती देरे अधिकार सक्ष्य बाब मां योवंदापनी श्रे आले लाला लाए तर्शावन उन्चा पातलो यहुटा लवरी दिखाए राच पहले माटो खाई श्रे मुखोल विचारा लाला भयवित डराई रहनुबायको चा जुन ब्रह्मा को निम्ती बेदले भयादस्याग निस्तपति भयाद तपति शूर्या प्याद इंद्रष्च बायोस्या असु बघभाण को डरले या मराजपनी कापडशन बनेर बतायका चन ती ado को शुन ये सिधा मियाको ये टराई रहनुबायको चा रउयी रहनुबायको चा आशू बघाए रहनुबायको चा जब गोपी अरु ले शिकायत गरे कि यसले मखन चोरे रखांच यह सुदा महिया ले बारं बार शिकायत आई सगे बसी लाला लाई दंड दिनु पर शा बनने ठाने रा उखल मा बादी दिनु बढ़े रजुन भगवान अनंत जीवरु को मुक्ति दाता हुनुँँँच वहां उखल मा यवटा पातलो रसी को बन्दनमा बादीनु बढ़े को छ़़़ब आपनो मुक्ति को निम्ती आचना गरदे हुनुँँच वहां भगवान आनंद शिन्दु साक्षयात आनंद जिवात्मापनी सदा को लागी शोक रहितूंचन वहां भगवान स्रीक्रिष्णा रुए रानु भायको छा कसेले मलाई भोकाल दे वन्दे एती देरे अधिकार येशुदा मैयाले मख्षन निकाननको लागी दाई मतनूंच एती कईमा लाला जानूंच काखमद बसन को निम आप लागी शाड़ी संबावनननननूंच एसदा मैले जा जा तकेल तला ये कखमद पुर्षत छाईनननूंच वहां लाला जान जानननूंच अरुनूंच जगडा गरननूंच आदध्गोडा फालनूंच आदगोड़ा प्रणी बुड़ी गरनूंच नारज जिले यो द् भ्रह्म्म को अवतार दभाये को छा ऩर्छ हां, पर यह दुधता मद अवर्म्म को नहीं कि ब्रह्म्म को इसरह जा सिंदी ऐने शड़ा मही जा निए की अधिश्वाasts को भ्रह्म्मा जी, विश्मो जी, संकर जाने जान पराने चानूंग्ंगॉ जसको काख मां ब्रह्मा जी विष्णुजी संकर जी जाना चानूंच वहां येसुदा मैया को काख को निमती लड़ी बुड़ी गर दे रुदे उनूंच रहे येसुदा मैया काख मां लिनूंच यो वादसल्ले भाव जória यो वंता पनी श्रेष्ट हो माधुर्य भाव मा शीकृ्ष्णुजी घ्रश्णा लया आपनेा प्ति और प्रियतम मानेश कर द्सिवा अबंदा बड़ी अधिकार्थ श्रिमर्स ask zar के भरमें पनी अब मीरा खौरा अपनी चोड़ा को कोठामा तो गई दाइनें दभी बाव आई सके पछे दोगामा डगड़ा गरे रहा चोड़ा बाई रहा आए पर जी बॉल्ला के काम चा वना काम बताइन चा सभेवंदा बड़ी अधिकार श्रीमतिके उन्च वो जतिखे जहां पर नहीं जाना सके तेसले आप लाई भागवान को प्रियसी अनि भागवान लाई प्रियतम माने रहा जुन सेवा गरिन चा त्यो माधूर्य भाव द्वारा गरिने सेवा तेसले लाई बनी चा माधूर्य भावले श्रीकृष्णलाई प्रेम गर्नू छां किने कि यो सर्वोच भावो माधूर्य भाव मापने तिन प्रकार का भक्त अरू छन यहुटा आपनो मात्र ही सुख़ चाहने खुब्जा इत्याधी यहुटा दुबै को सुख़ चाहने रुक्मिनी इत्याधी रह तिसले आमरो निम्ती भक्ति का आदर्श उन ब्रज का गोपी अरू प्रदेवर्शी नारज जिले पनी है इत्याधा ब्रज गोपी का नाम भक्ति का सरीगर ने ब्रज का गोपी अरू ले जस्ते तिसले माधुर्य भाव द्वारा भगवान को उपासना भगवान को सेवा रूप ध्यान भित्र आएले कि आएले साधना अवस्तामा छो जव सिद्ध अवस्तामा पुक्छाऊं तेटी बेला भगवान को दिभ्य प्रेम प्राप्त उन्चा दिभ्य दर्शन मिल चा अनि दिभ्य सेवा संबब उन्चा अहले साधना अवस्तामा आखा बंद गरे भगवान चिंतन गर्दै तहीं ध्यानमाने भगवान को माधूर्य बावले सेवा अश्तु यहरो उत्तम भक्त आवकसरी साधना प्रारंव अवस्तापीर्वें अवस्ताधना प्रवेश गर्वाक। साधना दू प्रकारले गरनु छा, कर्म योग को साधना र दोशरो कर्म संयास को साधना, दुब है जरूरी छान, कर्म संयास को साधना, कर्म सन्यास को साधना कसरी गर्ने कर्म सन्यास को साधना गर्नको निंती सवेवंदा पहिले आधा घंटा कम से कम समय निकालनुश। कती बेला फुर्षाद उन्चा आफुलाई। ब्यान निकाले पनी हुन्चा। दिवसोस आजर आती सवे जाना सुती सके पछी अथवा सवे जाना उठनू बंदा पहिले। जसलाई जती बेला मिल्चा। आधा गंटा समय निकालनुश। तेस पची मोबायल मा भजन बजावनुश। अरे राम, अरे राम, अरे अरे मोबायल मा भजन बजावनुश। तक संग कुने सजीलो आसनमा बस। राँखा बंदा गरुश। अनि भागवान को पहिले यहुटा फोटो एरनुश। बोबायल में पनी वालपेपर मा कहीं यहरन सकनुच। यह घरमा पनी लगावनुश। यहुटा फोटो अतेंत सुन्दर फोटो एरे रा अब आखा बंदा गरेर तेस्तै सोरुप बनावनुश। मनले यहता किर्थन चली राचा चलना दिनुश। संभाप्षा बने किर्थन गाउदे गरदा पनी उन्च। रा मनले चाई भागवान को यहुटा रूप बनावनुश। रा त्यो रूप मा विविन्न अंग अरुको दर्शन गरनुश। तैस्पचि मनले ने बस्त्र लगाई दिनुश। मनले ने आबुशन लगाई दिनुश। जस्तु आख्वला इच्छा हूँच्य ने श्रिंगारケों। अब अब मनले ने सेवा गर्न थाल। माधूरेबाब मा सबय प्रकार को सेवा गर्न पैइनुश। मन लिने भगवान ले आसनमा राखनुस आफनु अगाड़ी, भोग लगावनुस मन लिने, तेसपची, अब हमकी दिनुस, पंका हमकी दिनुस, तेसपची, अब सिंतन गर दे जानुस, जे जत्ती सम्बभ चा, चुठ्याइ दिनुस, पुष्ण कु लागी टावेल दिनुस, अभच्राम गरन लगाऊनु चरन दबाऊनु गुमन लेरजानु जह जह इच्छ है ये कर्म सन्यास किoda है कार्म सन्यास बने को इसके काम न गरदेए गारने साधना शर्यक दिन आधा घंटा गरने जरूरी छा प्रार्थना गर्नी गर्याच्छु भाई आले ता आदा गंड वही न त्यो बाहेक गर्नु छैयो। किने कि कर्म सन्यास को साधना माने भागवान को त्यो शुखा को अनुभूती हुन्द जान छा। भागवानले आमले आनन्द उनुँचा आनन्द सिंदु उनुचा बने भागवानले आमले आनन्द सिंदु उनुचा बने भागवानले आनन्द सिंदु को अनुभूती तो अनुभूती तो शुखा को अनुभूती तो आनन्द को अनुभूती यो कर्म सन्यास्त साधना मन भगवान मा लगावने तरीका कसरी गरने अब सबय को आफना आफने काम अरू छन तेसमा अलग-अलग तरीका आउना सक्छा जस्त है यदी कोई घरमा उनुण छा बने व्यान उटना साथ ओहो ए प्रभु आज मलाय अजुले नया दिन दिन दिनु बयो आज पनी जीवन द कोई पड़े परें साथे आज ना आफन दा। आख शक चाहर जा को ब्योंडाम घरमान खाए ब्योंग कोई अरेक दिन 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 थिख्ण गरने बागवान को चिंतन गर्ने बश्ट यद आजप पनी ब्हागवान लाए दननी बाद बने हो भली पन्द ने पन्द आमी बिस्तारे बनाव दे जान्छों, जसरी घरमा बगो बेक्ति शांगे आमी गप गर्छों निता, ए पानी प्यूनु भव तपईले, आप प्यूनु छाओ बाइले बनी अनी ट्वाइलेट जान्चो आनी योगर्चो आनी योगर्चो में दुचावडा जी भनी याल जान यही चीज आमने घर को आरको सत व्तसहां गर्थिण हो बने यही चीज को सहं गरनु परिए स्रीक्रिष्न सहं गरनु ala अब मला बात्रूम जानुछ, कल्लाई बने श्रीक्रिष्नलाई बने, गए रहा हो अनि तेस्पजी तिम्लाई पर नुआ दिन चुला, बने आपने जानु सब काम गरनुछ, अनि आपने ध्यान गरने बसनुछ, अथावा ध्यान पईले गरनुबा आपने सब चारू उठनु अबस पर युचन मरा नुआ गरने पिस्ष्ट है कि वाःधन थात्रूम गरने घ्यान गरने बदेश्यलीवा भगवेवयष्ना फ्रनाद पहिले जो सब करऄ अर्या, नास्ता पनितल परिम्लाई परिम्लाई थे नास्ता पनितन सब की अरथ खना परिम्लाई औको लिगरना के घ्र भष्पेक उनू जनू यूनार को कि शारीर ली काम गरनु च्रों पाष्पिभ भांती प्रद्वच पीटीर अ Qui अनी अटारीरा को सब्सक्राण भर शारीर display काम जटिंू और सुरिय। शयुर शारीर थाणाथो कुछ atau in Delia's किनगी अवा तब भागवानला भुनई छान तो ङुछ नया बल मिली ने अब अब नाश्ता बनावनु छा जे गारनु छा गफगार दे वहां अब गफगार देगे द 주고 मनिदे गफगारे को सल है पने देखे enjoy आम्रों मन काँचा कशला था उन्छा ना उन्छा उन्दैने गप गरदे चिया बनावनुछा चिया बनावनुछा अधवा नास्ता बनावनुछा नास्ता बनावनुछा बोजन बनावनुछा बोजन बनावनुछा शबजी कारदे गरनु भाछा तेदी हेर पनी रादे यहुटा आरके तरंग यहुटा आरके संगीत भित्री तो चली रहाँँछ एस प्रकाले बोजन नास्ता बनावनु अब अरु लाइपनी खाउनुस मनले भागवानलाई पनी आरपण गार्नुस आफुले पनी ग्रहणड गार्नुस को को सिनलके फार्निक अरछी हैं आरके सब्सक्राइपुल doit फोत्ता अभित्री प्रकाफ़नुस पनी करने पषमाननँ आपण सीनलके काके यह अगरालावनी पर प्रसccoli धापक होसासए हैं नुचि ए थे प्रभु आपके ऊनल राख एक अनलँ आपके जे ऊइनलाम तो नहले 함 आफे सत penseका से चाहिन पार दूंधा पाज को को राट सपर करते हुशा चाहिन को भी कट्यूते यह जलका हों कि नभीर्शा मै याद आमगी मुद्स्राइबी कि भाण ड्हार क्रिपा को यह प्रत्पाको के था करते है ले रफ्रोम्त करते हमें कि आज थे डुचाही ड़नते स्चतित कर दो हैं तो सच को हैं जब श्रहत वर्दॹत कर दो सब्सक्राशिय कर दो कि आखे जब दो कि रया थंगा निए अनिद में गड़ना काम, भागमान को ध्यान कर दो, ने जब दो कि बना हैं चिंतन कर दो, भागमान को रूप बनावन दट्टी आलने साधनामा जशरी चोरन गय का चोर अरू जब संपत्धी आत्मा लाग्षा ताम फटा फट लूट शन्या एक शेकेंड पन तेया गवड़ जोग शुना बने बस्तर कोई फटा फट जती सगिंच लूट भाग्यो एक के शिन्मा तेसे गरी आमिसादपनी यो ज दो कशी बनों यो नस नुसकि आहां बाच्चिनों खेचारा साधना गर्दाई गरून आजरू एक वद्वी बर्च पकशी करूना वहीनियो ति चाड़ निश्किन चाड़ चिपलिन आत्बाट था जास्ती जास्ते लाग्षा सब चीज आमिसाना ही थेम अस्ती जास्ते ल पर्टियं आक्सें खेले को आयो स्वार्व मैं समय चाड़ू बेद खाली मिलता तुरोंते ध्यान गरी आलूस अब कसवे बोला आयों सक्के सम्मा न जानूस兩個 क्यां बताऊँ न चेंड़ सम्मा हा सुझिए जीड़ देले कपली चावला सक्के सम्मा जानूस हजार भाहाना गर्नुस जाना साथ उसले कसे को खुराकार आपेले पनि कसे को कुरा काती जो जहना बशी कोफ सब भाय रहे रहा च으면 शेय पिंचा उला नास्तागर लुदा हो ला तो आमरो ध्यान आमरो चिंतन उर्धित यह उराय। पुरा काटे रहा औरका को खेदो खने रहा आम रो जुन अली अली कमाई थी सब आमी लुटाए रहा हुँश। तेसे ले सके सम्मग कही जानीने इन अफिस जानुश। किन्मेल गर्णुचा जानुश। इसकूल मा छोड़ा आरलाई पुरे आनुच जानुश। त्या रिजल्ट लिन जानुश। बिजुली को करती दनुच जानुश। सबही काम गरनुश। तरा अनावस्यक ठाउमा कहीं पनी न जानुश। सबही वंदा आनीने काने रहा हुँच। जनाब नपनी ठाव मानवधिया को मात न समझे रहे हो। यह मानवधिया एती शस्तो लाग इती गई यह मानवधिया बर्बाद कर दिना को इन उफ्व है आओ भनी आओ आओ भनी ओ्थ इस गर्था तवच सॉपर छुट सन्मृष भनी। इया तो तोव साथि पणि सत्संग भाना, ज हो दिल तक उनुँट, तो विद रेने कि सही आर्त मा जा हो सदथाख अपनुद , आप वी साथि word in that वह बांपने सत्यू कुनदों से सात्संगा यादी अओ तेने सत्यू को सेंथे, जबीनimize करें बिए पिए लुकिया से सा काइजनने सीमोई स्हां में पुरा बुछित देखक भू llamadmi सठसंग इस ले सखेसं नो कसै अफ बुलाओनूस सठसंग और पर वेहरें अवश्य बुक्ति Comer के सबस्टारनियो की मावत्तु के सबस्टार से आफ़ेंक। तर ले भागवान को सबस्टार रहां है अनियो, प्रें आफेन उभाज़ा सभी पन्रसक्न। परश्य निंदाम पईशुन्यम धिकारम चकारवती आहा, तत कृतम पातकम फ्राप्या स्वा पुंडय प्रददाती सहा, युजुन अरुको आमी निंदा गर छों, तो निंदा गर नाले, तो बेक्ति को पाप आमीमा आऊँछा, और आमरो पुंडय उसमा जानच, एक पतक है णिवता राजा आले, युजुन से सब्सक्रावत 이야기, तो माराज एक पतक से सब्सक्रावता है, तो मोह दो, अजूर को चिना, भो बताउं दिना जन जाननी इच्छा आउंच, बन्नुस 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 आईने फिर अजूर मेला दंड दिन वाला, बन्नुस बन्नुस, बन्ने अजूर लाई चाहिए, अब अहले को साबले, एक अजार किलो आची खाना लेखेगो चाहिए अब कुने उपाय होला, कही न कही तो उपाय होला, एल्ला काटन को लागी, माराज यहटे उपाय चाहिए, यदि हजूर को सबाई ले कुरा काटे बने, फेरी यो जून पाप ले करदा अजूर यो कर्मा केरियो भोग भोगनु पर्नी चाहिए, तो पाप उनियरुमा सार छा, अनि अजूर को पाप नस्ता हूंच, के गरूं था, बने सोदे पंडिज लाए, यह जो करनूस मेरो ठ्याल मा यहटा, सबेले देखनी गरियोड उद्ध्यान बनाउनूस, त्या इस्त्री अरला लेर जानूस, गलत कर्म गरिया अजस्तो देखाऊनूस, तागी बेग्तिया कुरा काटन तपई को, कुरा काटन पजी फेरी तपई को पाप उनेर मा सर्च, राजा ले ते अनुसार गरे, यह बस्ती को बीच मा होडा सुंदर उद्ध्यान ब्राउन लगाए, त्या इस्त्री अरला लेर जानी गर्थे, अब सबले देखे, आम्रा राजा था खुब ध अब सब ले कुरा कारने थाल, 6 महीना बेतीद भाय, पंडी जी ले बोलाये 6 महीना पछी, और फेरी एरना लगाये चीना, पंडी जी ले माने माराज सब अजुरको नस्त बाईशे गयो, बस अब 2-4 ग्राम मात्री बागी छा, किना की अवश्य कोई एस्तो छा, जासले अजुरको कुरे काट्या थेन, अब कुह होला थे कुरा न काटनी, गुप्तचर पढ़ाऊन लगाये चान, सुंदे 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 जादात्यों नगर भस्ति अता होदा सभी गुंदाखरी यह उटा रहिए, विचारा व्यान देखे आरनमा काम गर्थे, बाड़ा बनाऊतियों, उसले ते कुरे कार्दो रहिएं जासे को, कुरे के सुना आए बने तो जल्ले जे गरे पने सब्सक्राइको आपने कर्म को फल भोगचन, तोला के मतलब मला के मतलब बने उल्टे गाली कर तो उसले निंदे ही गर जो रहिएं जा, जार पड़ा जा जो निंद रहिए, आप उसले निल्हें को उनले वह रहिए, अज तो यह कथा द्वारा बताओन हो खोजै को, यह कथा द्वारा बताओन हो खोजै को कियो बने हम गाले को प्राक आड़ संब वेक्तिकों पाप कर्म, वह भोगचन, भवन पर्ठ, कि शास्त्र को वाडियो पद्मापुराणु ओस्लोग। तेसेले कुडपा सधुरा कातने। मुदीम निंदागर लू को, तो पीपद्विएना सथी, और यो आधी भयानक रोग। मुदीमन के निंदा कथी भञेलागर्चु आमे? कुने बेख्ति मां दोस देखें पची बला तो आमने निंदा गर हों क Bene सक्ञेर टो एश्टो चा बननु को मतलख तेस मां defendable दोस केले देख्षे मoritले देख्षचे नि जुन मन ले भागवान को भक्ति गरनु थियो जुन मन भागवान मा लगाऊनु थियो त्यो मन अरको भेक्ति को दोस एर्नमा लगायाम निता जगत गुरु श्री कृपालु जी माराज ठाउं ठाउं मा लेकेर राखन लगाऊनु थियो परदोस दर्शन आदी कुशंग से बचो कुशंग मा सहेवंदा पहला ने परदोस दर्शन गरनु सवेवंदा ठुलो कुशंग कैसले शके सम्मा अरुको मा न जानुस शके सम्मा कसलाई पनी घर्मा न बोलाऊनुस सथ्चंगी सथ्चंगी वेट उनुबह वने पनी केवल भक्तिको चर्चाग श्बस ब्हगवान को चर्चा गरनुस कहाने री मतो कहाने निरी भकबान को याद गर ना काने री मिले परधोस धरसन गर re इस सबहिए चीज आप ले अपुल लाए एक चोटी मुल्यांकन गर्नुश। महले क्यक्य गर्न सकुतीना भक्ति कहाने री गर्न काने री गर्न अब शंकल्ब गर्णुस की हे प्रबुं भोली मापनी प्रहत्न गर्ने चु आजयराम्रो गर्न को लागी रजुरPनी ममाति कृपा गर्नु अबधू मा शुद्धे चु आजुरPनी सयन गर्नुस स्टम जरूरी हो कि नेझी सुतने बलन मेख एंगी ऊठना सक्चिव प्रιαी अजिक को शिवा गर्ना सक्चु भक्तिगर्ना सक्चु, शरिलाई भिष्राम चाहिंगंगे छा सुत्मु पने आफनो लागी हो इना, कस में भागवान क में भागा दूर्ट त्रूर्ण हो डूरा भ। त्रूर्ण पने आफनो लागी हो tarum teenager दॉर्श। . वे बन कामी ले पनी जर्काम हैरे थायोखी मंविए। उन् DENNIS भगत के व खङवान को निम्ति है। – प्रतेक कार्य भगवान को निम्ति है। एस प्रकार ले जब आमी कही दिन अभ्यास गर चो तेस पची फेरी आपसे आप उन थाल चो तेस पची जुन भागवान ले बताऊनु भायको थे नी निरांतार गरनु पर चा भक्ति बने रह त्यो इस्तिति मा पुक्षाँ बल्ल अब जो ओफिस जानुँँँँँँँँ यही चिंतन गर्न सकीन छा एक मिनेट को लागी एक गंटामा पची पची जब एक गंटामा एक चोटी बानी बस चा आधा गंटामा एक पटक तेस पची पंद्र मिनेट मा एक पटक दच मिनेट मा पाच मिनेट मा दुए मिनेट मा एक मिनाट मा अनित त्यो फिलिंग नहीं हुंँँचा जा शरी त्यो फलानो रुनमा फलानो बेक्ति चा बने निरनतर हुंच त्यो निरंतर श्रिकृष्ण योकुणामा छान, मला एरी राचन, योर निरंतर फिलिंग उन्छ एस प्रकारले कर्मयोग को साधना गर्नुछा कर्म सन्यास को 30 मिनेट त्योपनी जरूरी छा और कर्मयोग को युपनी जरूरी छा रा कुशंग गर्नुछा इन्हा कुषंग बन्नाले परदोस्त गरनु, अरुको कुराकाटनु, बिविन ग्रंथ अरु आपई पड़नु, यो पनी कुषंगो, किने कि हामी ग्रंथ पड़ने तो पड़ेर बूझनसकनी सामर्थ्य का छाईनु, मुनी बहु मत बहु पन्थ पुराननी जहां तहां जगरोशो, तुलशिदासी महराज ले बतावनु भैकोछा कि जगराई जगराचनु, सास्त्र अरुमा, प्रस अनेक प्रकार का मत अरु उन्चन, संत अरु का पनी, तेसले बिविन बावाजी को सत्षंग मा पन न जानुस बिविन बावाजी को प्रवचन पन न सुन्नुस, प्र एक ठावमा, एक चित्त भायर, श्री गुरुदेव को सिद्धानतलाई बारं बार सुनेर, तेस अनुसार साधना गरेर, मनन गरेर, भक्ती गरेर, कर्मयोग अनि कर्मसन्यास को साधना गरीर अनुभाय बने, फेरी विश्तारे अन्ताकरण सुद्ध उदरी जान छा, जती-जती मन सुद्ध उदरी जान छा तेती तेदी अनुभापनी आउदरी जान छण, जबा, एस प्रकारले साधना गर्दा गर्दा अन्ताकरण पुर्ण रूपले सुद्ध हुँँच तव श्री गुरुदेवले क्रिपागरेर त्यो सुद्ध अन्ताकरण लाई दिभ्य बनाई दिनूँच अनि त्यो दिभ्य अन्ताकरण मा भगवान को दिभ्य प्रेम दिनूँच दिभ्य दर्शन दिनूँच अनि अब आमी भगवान को दिव्य सेवा गर्न सक्षों सधाई का लागी माला माल उंचों। भक्ति संबंदी कही अन्य सुक्स्म कुरा अरुपनी छन चर्चागरिने छत तरपशी कुनेई दिन। बिंदावन बिहारी लाले की।